हेलो प्रेंट्स आपका स्वागत है आपका अपना चैनल वेट पेटेट केटल में इदि आपने अभी तक भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके उसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफि किसन आपको पहले मिले इदि आपको मेरा वीडियो अच्छा भी लगे तो आपने दोस्तों के साथ सेहर भी करें तो चलिए आज का वीडियो सुरू करते हैं आज की वीडियो में बात करूंगा पसू में होने वाले नीमोनिया के बारे में अब सद्धिका मुसम आने वाला ह सकता है पर जी डवारा विण फंगस फुपुन दवारा हो सकते है केमिकल डस्त यह नहीं कमेल धूल करण मिक पदातों से भी नीमोनिया हो सकता है यह इस नीमोनिया के लक्षण क्या है वो लक्षण बता रही कि में जब नीमोनिया हो जाए तो उसमें क्या लक्षन दिखाए देंगी एक तो स्वास के गती तेज लेकिन कम गहरी हो रहती है क्या कि नीमोनिया हो जाने वाले पस्व में स्वास के गती तेज रहती है और गहरी रहती है भूख कम वे सुस्ति आती है स्वास लेने में भी तकल जाए तो खासी भी आने चालू हो जाती है नाक से पतला पानी जासा इस्तराव निकलता है जो बाद में क्या आता है गाड़ा और सपेद पिलावाय मौद का रूप ले लेता है और शरीर का टेमपरेजर बढ़ जाता है ये कहें कि जो पसु में होने वाली नीमोनिया के जो ल सबस्ट इस्तराव हो रहा है उसकी जाच करेंगे या तो बहुत ज्यादा लंबे समय तक है और कई पर तो हम ऐसे देखते हैं कि जब शोटे पसु होते हैं उनका मकसरा भी करते हैं क्योंकि उन्हें बहुत कई पर निमोनिया के लाओं और भी मिमारिया उनमें साथ हो सकती ह पार में बात कुरूंगा इधिनिमोनिया अपने पसूंक हो जाय को यूटायों स्कारै लगाता तीन दिन तक करवाएं और ट्रिटमेंट में क्या है कि आई-समय त्रसु को अभांष से अलग रखे और सब्सूं को एसे जगह रखे जहां पर हवा आ सके निमोनिया में रखें बहारी ज्यादा सवर्गी है और उस पर पर कंबल कर रठें ब्यक्तिव वायरस से होने वाला नीमूनिया नों पर इसे प्षिम होरय का सब्सक्राइम बफारा का मतलब होता है कि जो विक्स वे बाम होती है उसे हम थोड़े पानी में गरम करते हैं पहले पानी से भाब निकलने चालू हो जाती है तो उसमें हम विक्स वे बाम डाल देते हैं और उसकी जो निकलने वाली भाब है वो पसुर के नाक के पास लेके जाते हैं और दिन जो आपको मेरी टेबल पर दिखाई दे रहे हैं, जो इंजेक्शन, वो इंजेक्शन हम इसे ट्रीटमेंट में यूज में ले सकते हैं, अब एंटिवाइटी के तोर पर हम इंजेक्शन मोकसल लगाएं, बड़ा पस्व है तो 4 ग्राम, छोटा पस्व है तो 3 ग्राम, और यद यह चekडिस्तिन है, और शिमियम के तोर पर यह ज़से जीत है, यह आश्य सधव 15 ml के बीच में हम CPM को यूज में लें यह तो हम एंटिवाइटिक और इंजेक्शन के तोर पर ले सकते हैं मल्टी विटामिन के तोर पर हम इंजेक्शन लगाएं यह तो हमारा सदावार इंजेक्शन है बेलामाई यह 10 से 15 ml बड़े पसु में लगाएं और तीन दिन जो पसु मालिक हैं उनको मिलोनेक्स प्लस बोलस देके आएं चार चार बोलस जो दो बोलस सुबह दो बोलस श्याम को लगाता तीन दिन तक दिलाएं यह तो हमारे निमोनिया का ट्रीटमेंट है यदि निमोनिया परजीवी नासिक है परजीवी नासिक पेरा साइट है तो आप क्या करें उसे ऐलबॉमार दिलाएं बड़े पस्रूमें 60 ml ऐलबॉमार दें ताकि जो उसका मुआद है शांस लेने मतक्लिप हो रही हो भी दूर हो जाएगी यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने दोस्तों के साथ सेर करें और निचल जाकि आप कमेंट्स में लिख सकते हैं आपको किस तरह की वीडियो चाहिए मैं आपके लिए बहतर से बहतर वीडियो बनाऊंगा तो चलिए ठैंक्स धन्यवाद